Hello everyone, welcome to Quant Study. मैं SHRADDHA शर्मा आपको जनरल अवेयरनेस का पार्ट कवर करा रही हूँ JKSSB के एग्ज़ाम के लिए, which is of 40 marks. अभी तक हम लोग आपको देखिए कितना कुछ करवा चुके हैं। SAMBHAV सब आपको स्पोर्ट्स का ऑलमोस्ट सेक्शन कवर करा चुके हैं। मैं आपको इंडियन हिस्ट्री करवा रही हूँ, इंडियन ज्योग्राफी ख़त्म करा चुकी हूँ, कैपिटल स्टेट आपको साइड बाय साइड कराती हूँ। अभी तक मैंने आपको ऑलमोस्ट 16, अ, स्टेट्स करवा दी हुई हैं। ज्योग्राफी ऑफ जे एंड के भी आपकी कवर हो गई है और हिस्ट्री ऑफ जे एंड के भी आपकी कवर हो गई हुई है। अगर आपको इनमें से कोई भी लेक्चर पढ़ना हो तो आप हमारी, अ, चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप जीए वाला प्लेलिस्ट खोलकर पढ़ सकते हैं। जो भी आपको टॉपिक चाहिए हो आपको उसकी वीडियोस वहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आपको मैथ्स या रीजनिंग की भी क्लासेस लेनी हो तो प्लेलिस्ट में उसकी भी प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। अगर हम हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आई रिक्वेस्ट यू कि आप सब्सक्राइब कर लीजिए, इट्स कम्प्लीटली फ्री। और, अ, हमारे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं उनके डिस-, अ, जो लिंक्स हैं वो भी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। आप प्लीज़ उन्हें भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए ताकि जो भी हमारे चैनल की अपडेट्स हैं वो आपको मिलती रहें। और जो भी, अ, TELEGRAM पर आपके क्विजेज़ होते हैं जो कि डेली, अ, आपके शाम को 7 बजे होते हैं, वो भी आप जाकर अवेल कर सकें और अपनी, अ, जो एग्ज़ाम की तैयारी है उसे सही से कर सकें। तो चलिए आज मैं आपके लिए 50 एम सी क्यूज़ लेकर आई हूँ एंशिएंट हिस्ट्री के ऊपर, जो कि कुछ आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से उठाए हुए, प्रीवियस ईयर पेपर से उठाए हुए हैं। कुछ जो मुझे लगता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है वो मैं लेकर आई हूँ। तो आज, अ, ये क्वेश्चंस देख लेते हैं। The first question is which of the following is the birth place of Buddha? Lumbini, Varanasi, Bodh Gaya और Sarnath. So your answer is Lumbini. Second question is in which of the, uh, in which of these following states the Kanheri caves are located? तो कन्हेरी केव्स आपकी कहाँ पर हैं? महाराष्ट्र में है, ठीक है। Who was the first Tirthankara of Jainism? अगर आपने मेरा सेकंड लेक्चर देखा हो एंशिएंट हिस्ट्री का तो I am sure आपको ये बहुत आराम से आ जाएगा। तो, अ, इसका सही आंसर बनता है ऋषभ, ठीक है, जिसे ऋषभनाथ भी बोला जाता है। Then comes the, uh, dash architecture mainly consist chaityas, viharas, uh, stupas and, uh, stambhas. तो किस रिलीजन के अंडर ये सब आता है? ऑफ कोर्स बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर के अंदर ये सब आता है। Uh, who among the following presided the, uh, first Buddhist council held at Rajgriha? तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो थी वो किसके अंडर हुई थी? महाकश्यपा के अंदर हुई थी, ठीक है। अ, महाकश्यपा ने इन्हें प्रिसाइड किया था, ही वाज द चेयरमैन, ठीक है। तो, अ, which personality is mentioned in the Buddhist text Milinda Panha? Milinda Panha जो है उसमें किसकी बात की हुई है? उसमें नागसेन की बात की हुई है। नागसेन अगर आपको याद हो तो नागसेन, अ, हेल्प्ड Milinda to convert into Buddhism. Okay, so इसीलिए मिलिंदा पन्हा बोला हुआ है इस टेक्स्ट को। At which place did Gautam Buddha passed away? कहाँ पर? इनकी कुशीनगर में डेथ हो गई थी, ठीक है। उसके बाद in which language were the Buddhist literary works generally written? Buddhist जो टेक्स्ट हैं it is written in Pali, और अगर हम जैनिज्म की बात करें तो it is written in Prakrit. Okay, where did Siddhartha get entitled, sorry enlightenment? तो सिद्धार्था किसका नाम था? बुद्धा का ही, जो एनलाइटनमेंट से पहले नाम था, he was known as Siddhartha. और इन्हें गया में, जिसका नाम बाद में बोध गया पड़ गया था, जस्ट because uh, बुद्धा को वहाँ पर एनलाइटनमेंट, जिसे निर्वाणा भी बोला जाता है बुद्धिज़्म की लैंग्वेज में, तो uh, वो उन्हें अटेन हुआ था, तो Bodh Gaya is the right answer. Which of the following is not included in the three ratna of Buddhism? तो इनमें से कौन सा है जो त्रिरत्न में नहीं इंक्लूडेड है? तो मिडल वे जो है वो इंक्लूडेड नहीं है, मिडल वे अलग से आता है, ये त्रिरत्न का पार्ट नहीं है, ठीक है। Where did Gautam Buddha teach for the first time? कहाँ पर उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन दिया था? तो सारनाथ में दिया था उन्होंने अपना फर्स्ट सरमन, ठीक है। उसके बाद रियल नेम क्या है महावीरा का? महावीरा जो है वो उन्होंने भी अपना नाम अटेन किया आफ्टर ही गॉट एनलाइटनमेंट, ठीक है। उससे पहले उनका नाम था वर्धमान। जैन लिटरेचर जो है वो uh, उसे और क्या बोला जाता है? उसे अगम भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये पिताका सुत जो है, ये जो है ये बुद्धिज़्म से रिलेटेड है और जैन लिटरेचर को अगम भी बोला जाता है। Who was the founder of Pala dynasty? तो पाला डायनेस्टी के फाउंडर कौन थे? Gopala was the founder of Pala dynasty. Who was the founder of Kushan dynasty? तो uh, आपको मैंने लास्ट लेक्चर में ही पढ़ाया है, Kujula Kadphises was the founder of Kushan dynasty. Where was Mahavira born? Mahavira कहाँ पर इनकी uh, जन्म हुआ था? तो कुंदाग्राम में इनका जन्म हुआ था। Who is also called light of Asia? Gautam Buddha, Jesus Christ, Prophet Muhammad और Swami Dayanand. So Gautam Buddha is the right answer. The term Anuvrat is associated to which religion? Anuvrat जो है वो जैनिज्म से रिलेटेड है। ओके, अजंता केव्स जो हैं are a testimony to the golden age of dash in Buddhism. तो ये अजंता केव्स जो है मैंने आपको बताया था बुद्धिज़्म से रिलेटेड है, यहाँ पर बुद्धिज़्म के ही जो भी पेंटिंग्स हैं वो देखी जाती हैं, ठीक है, बुद्धिज़्म से related. Which of the following is not a part of Tripitaka? Tripitaka were the literatures of Buddhism. तो अभिधम्मा, सूत्रा, और विनाया जो है वो तो है और आस्था जो है वो नहीं है। फेमस ट्रैवलर फाहिन जो थे वो किसके रेन में हमारे इंडिया आए थे? तो वो आए थे चंद्रगुप्त टू के रेन में, ठीक है। और चंद्रगुप्त टू का एक और नाम था जिसे आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताएंगे कि चंद्रगुप्त टू को और क्या टाइटल दिया गया था। अलेक्जेंडर इंडिया में कब इन्वेड किया इन्होंने? तो याद रखिएगा थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में इन्वेड किया था, थ्री ट्वेंटी सिक्स एडी में नहीं, थ्री ट्वेंटी सिक्स बीसी में। Okay, which of the following rulers revived Nalanda university? तो किन्होंने रिवाइव किया था? मैं ये नहीं बोल रही कि एस्टैब्लिश किसने किया था, रिवाइव किसने किया था, तो धर्मपाल ने इन्हें रिवाइव किया था। Okay, Chanakya was the chief adviser of, ये तो हम सबको पता होगा, Chandragupta Maurya. Okay, Ashoka belong to which dynasty? तो अशोका मौर्यन थे, ठीक है, और किसके सन थे? बिंदुसारा के। ओके, बिम्बिसारा और बिंदुसारा दो अलग लोग हैं। Bimbisara was the founder of Haryanka's dynasty और Bindusara was the father of Ashoka. The capital of Magadha empire was Rajgriha, okay, which was later on change to Pataliputra. Okay, और ये किसने किया था पाटलिपुत्र में चेंज, ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे कि किस किंग के under the capital of Magadha was shifted to Pataliputra. Okay, who has been called the Napoleon of India? तो किसे बोला जाता है? समुद्रगुप्त को बोला जाता है Napoleon of India. Okay, which dynasty ruled Magadha at the time of Alexander's invasion? So the right answer is Nanda dynasty. Nanda dynasty के time पर ही अलेक्जेंडर इन्वेजन हुई थी। और अगर रूलर की बात की जाए तो कौन थे? धनानंद। ओके, अजंता केव्स जो थे were built during the period of Guptas. Guptas के time पे अजंता केव्स बने हैं हमारे। Nanda dynasty was preceded by, preceded means कि नंदा डायनेस्टी से पहले कौन थे? तो शिशुनाग थे पहले, फिर नंदा आए। पहले Haryankas, then Shishunagas, then Nandas, then Mauryans, then Guptas. Okay, so आपको ये टाइमलाइन भी याद रखनी है। Then who was the court poet of Harshavardhana? तो he was a very famous court poet of Harshavardhana, his name was Banabhatta. ठीक है, इन्होंने दो बुक्स लिखी हैं हर्षवर्धन के time पे, कादम्बरी एंड हर्ष हर्ष चरितन, ठीक है, हर्षचरिता, ठीक है। और अगर प्लेज की बात की जाए तो इन्होंने हर्षवर्धन के साथ मिलकर तीन प्लेज भी लिखे हैं। Which emperor wrote the play Nagananda in Sanskrit? तो अभी ही आपको मैंने हिंट दिया था कि किस जो एम्परर थे उन्होंने प्लेज लिखे थे? तो आंसर इज हर्षवर्धन। किसके साथ? बाणभट्ट के साथ मिलकर लिखे हैं इन्होंने। Who was the most powerful ruler of Nanda dynasty? So Mahapadmananda is the most uh, powerful ruler of Nanda dynasty. Then which university became famous in post-Gupta era? So post-Gupta era में नालंदा जो थी वो फेमस हो गई थी। ओके, अगर आपको याद होगा हर्षवर्धन के time पे भी हर्षवर्धन ने एक मॉनेस्ट्री नालंदा में एस्टैब्लिश कराई थी। Which ruler opened the great silk route जिसे चाइना से ईरान कनेक्टेड था? He was Kanishka. Kanishka okay so Mesolithic sites जो हैं show evidence of what? Fishing, hunting, domestication of animals. So इन सब के एविडेंसेस जो है हमारे मेसोलिथिक साइट्स में अवेलेबल हैं। ठीक है, तो which Neolithic site shows evidence of dog burial along with humans? Humans के साथ डॉग को भी बरी किया जाता था। ये कहाँ पर हमें देखने को मिला था? बुर्जहम में, जो कि जे एंड के में है। Microliths are typical of which age? So microliths were majorly in Mesolithic age. ठीक है, और मैक्रोलिथ्स जो थे वो कहाँ पर आ गए थे हमारे नियोलिथिक एज में। ठीक है, the only Harappan site without a citadel कौन सी थी? दैमाबाद। ठीक है, दैमाबाद में सिटाडल नहीं था। लार्जेस्ट हड़प्पन साइट अगर देखी जाए तो किसे बोला जाता है? ढोलावीरा को। ठीक है, who started the Saka era? Saka era अगर आपको याद होगा तो साका एरा किसने स्टार्ट किया था? कनिष्का ने। ठीक है, who among the following is the first to invade India? Mostly आप सबको लग रहा होगा कि अलेक्जेंडर है, but I must tell you कि Alexander was not the first foreigner to invade India. पहली बार इन्वेजन किसने की थी? डेरियस वन ने। He was an Iranian invader. ठीक है, और उन्होंने पंजाब के साइड का एरिया किया था। और सेल्यूकस जो थे वो उन्होंने इन्वेजन करने की ट्राई की थी किसके time पर? चंद्रगुप्त मौर्य के time पर। Which of the following is the oldest dynasty? अब इनमें से जो चार मैंने दिखाए हैं इनमें से कौन सी ओल्डेस्ट है? ठीक है, आपको आ, ऐसे नहीं जाना है कि हरियनकाज मैम या कोई और नहीं, जो चार आपको ऑप्शन दिए हैं उनमें से कौन सी ओल्डेस्ट डायनेस्टी है। तो अगर आपको टाइमलाइन याद होगी तो Mauryan dynasty is the oldest dynasty of the four जो ऑप्शंस में है। जीविका चिंतमणि जो कि तमिल में लिखी गई है, ये किससे एसोसिएटेड है? जीविका चिंतमणि जो है वो जैनिज्म से एसोसिएटेड है। Where is Brihadeeswara temple situated? तो बृहदेश्वर टेम्पल टेम्पल जो था वो हमारा तंजोर में है। ठीक है, Harsha moved his capital from which place to which place? तो हर्षा ने अपनी कैपिटल जो थी, हर्षा या फिर आप इसे हर्षवर्धन भी बोल लीजिए, उन्होंने थानेश्वर से कनौज में अपनी कैपिटल को शिफ्ट कर दिया था। ठीक है, Then who established Mahabalipuram? Mahabalipuram जो सिटी है वो किसी किसने एस्टैब्लिश की थी? तो ये एस्टैब्लिश हुई थी पल्लवाज के time पर, ठीक है। तो आपको बताना है कि किस पल्लवा जो रूलर था उन्होंने महाबलीपुरम को एस्टैब्लिश किया था। अभी तक आपके तीन मैंने क्वेश्चंस आपसे पूछ ली हैं, मेक श्योर आप इन्हें कमेंट में ज़रूर बताइए। Which rulers built Ellora caves temples? तो किन्होंने बिल्ट किया था एलोरा केव्स को? राष्ट्रकूटास ने, ठीक है। मोहेंजोदारो जो है सिंधी में इसका क्या मतलब है? So Mohenjodaro actually means the mound of the dead. Okay, so the last question of our series, जो जो फिफ्टी क्वेश्चंस की मैं आपको क्वेश्चंस लेकर आई थी, which are very important from your exam point of view. तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चंस पसंद आए होंगे। लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। What was Dasrajan? Dasrajan इनमें से किस Uh, किससे एसोसिएटेड है? क्या मतलब था दसराजन का? क्या ये विष्णु के टेन इनकारनेशंस हैं या फिर टेन किंग्स की बैटल uh, को दसराजन बोला जाता है, या फिर एक जो स्लेव सन, जो राजा के अंडर स्लेव सन था उसके दस सेक्रीफाइसेस को बोला जाता है, या फिर टेन काउस के सेक्रीफाइस को बोला जाता है। So battle of ten kings, दस राजों के बीच में एक बैटल हुई थी, उसे दस राजन कहा गया था। Okay, with this I complete my ancient India. I hope आपको एंशिएंट इंडिया अच्छे से समझ आया होगा। This video is very helpful for revision kind of purpose, ठीक है। जब भी आपको एग्ज़ाम देने जाना होगा तो आप इस वीडियो को खोलकर देख लीजिएगा, इससे आपका मोस्टली पार्ट कवर्ड हो जाएगा uh, जो भी आपको मैंने पढ़ाया हुआ है। और आई होप कि एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस इसी वीडियो में से आएँ, ठीक है। टिल देन आपको अगर कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे पूछ लीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर दीजिएगा, और अगर आपके कोई सजेशंस भी होंगे हिस्ट्री से रिलेटेड तो मोस्ट वेलकम, आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा। मैं I I am telling you, मैं आप सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, आप सबके जो डाउट्स हैं वो देखती हूँ। सो अगर आपको कोई भी दिक्कत है वो आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। Thank you so much. और आप प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। With next lecture I will come with medieval India. Medieval India का आगे हम पार्ट पढ़ेंगे, ठीक है। So thank you so much.